नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak digital और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गुठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। उत्तर प्रदेश में परीक्षा और नकल यूं लगता है और लीक भी यूं लगता है कि ये सब पैरेलल चलते हैं। पटरियां तो दो होती हैं, लेकिन यहाँ परीक्षा, नकल और उसका लीक हो जाना तीन चीज़ें हैं।
हम्म हम्म।
उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा तो किस तरीके से उसकी क्या स्थिति रही हम सभी जानते हैं, कैसे पर्चा लीक हुआ और उसके बाद मुख्यमंत्री सामने आए, फिर पर्चे को रद्द करना पड़ा, एग्जाम को छः महीने में कराने की बात कही गई है। इसके अलावा आर ओ ए आर ओ की भर्ती परीक्षा का जिस तरीके से सारी चीज़ें चल रही हैं वो भी सबके सामने है। लेकिन अब एक वीडियो उत्तर प्रदेश के बाराबंकी से वायरल हो रहा है चिराग, और उस वीडियो पर आप ये देखिए कि लॉ की वो एक परीक्षा हो रही है जो एलएलबी के स्टूडेंट हैं, और एक कोई जर्नलिस्ट है जिसने वो वीडियो बनाया है। वो उस एग्ज़ाम हॉल से जहाँ पे हो रहा है वहाँ पे घुस जाता है और वहाँ पर वो दिखा रहा है कि किस तरीके से जो एग्ज़ाम दे रहे हैं बेखौफ, बिना डरे निडर होकर गाइडें खोल रखी हैं, कुंजी खोल रखी है और उसमें से पूरा उतारे जा रहे हैं एकदम, मतलब बिल्कुल कि चेक करने वाला भी हैरान परेशान हो जाए कि किताब में जो लिखा गया था राइटर ने बिल्कुल एज इट इज़ बच्चों ने याद कर लिया है।
सही बात है।
यही चल के कल को वकील इन्हें बनना है, इन्हें जो है जज बनने की ख्वाहिश भी इनके अंदर होगी,
हम्म।
और ये स्थिति है। ये वीडियो वायरल हुआ। तो क्या उत्तर प्रदेश में जो बात शुरुआत में मैंने कही कि नकल और ये लीक हो जाना पर्चे का या एग्जाम, ये सब पैरेलल चल रहे हैं, क्या ये बाराबंकी खबर इस बात की तस्दीक करती है?
देखिए अनूप, इसको एक इंसिडेंट से ही देखना चाहिए, इसको टोटलिटी में नहीं देखना चाहिए। अब इसका मतलब ये नहीं है,
अब यहाँ तो जहां देखो वही ये हाल मिल रहा है ना।
बड़ा ही
हम तो
डिस्टर्ब करने वाला वीडियो है वो वो ऐसा वीडियो नहीं है, वो हर एक उस शख्स को बुरा लगेगा जो मेहनत में विश्वास करता है, जो ये चाहता है कि पेपर इस तरह से तो नहीं होने चाहिए।
हाँ, लेकिन वो वीडियो आप देखेंगे उसमें तो कोई मेहनत करता हुआ नहीं देख, सब इतने लगन से फर्रेबाजी कर रहे थे, पूरी गाइडें रख रखी थी लोगों ने, मतलब हद है।
बिल्कुल सही बात है। और ये तो और ये तो वीडियो सामने आ गया तो देखिए, अदरवाइज तो कई ऐसे पेपर हो रहे होंगे जो शायद नहीं सामने आ पाते।
ये तो सामने आ गया तो दिख गया।
लेकिन इससे मतलब ये नहीं है कि पूरी शिक्षा व्यवस्था जो है उत्तर प्रदेश की वो इसी तरह चल रही है, ऐसा भी नहीं है। ठीक है, इंसिडेंट्स होते हैं, हर स्टेट में होते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ UP में हो रहे हैं, दिल्ली में भी कई जगह नकलची भी पकड़े जाते हैं, इस तरह एग्जाम देते हुए भी लोग पकड़े जाते हैं। लेकिन ये वीडियो इस समय आया है जब UP पेपर लीक हुआ या ये कहें आर ओ ए आर ओ परीक्षा में भी पेपर लीक की बात कही जा रही है।
हाँ। हम्म।
ऐसे वक्त में सामने आने से ऑब्वियसली ग्रेविटी ज़्यादा बढ़ जाती है कि भाई ये क्या हो रहा है उत्तर प्रदेश में। खासकर ये मैं कल वीडियो जब देख रहा था पूरा तो वो एक एक क्लासरूम में जाता है, भागता है, वो जो जर्नलिस्ट है
अरे सब लोग जो नकल कर रहे हैं वो, वो भी कोई उस ना उसकी तरफ आ रहे, वो अपने नकल में वो इतनी धोनी रमा कर बैठे हुए हैं नकल करने में।
और वो कोई ऐसा भी नहीं दिख रहा उसमें कि जो नकल कर रहे हैं कि वो विरोध भी कर रहा हो कि आप ये क्यों दिखा रहे हैं।
हम्म। कुछ नहीं, सब लगे हुए हैं बिल्कुल लिखने में।
क्योंकि अगर अगर कोई सच्चा होगा तो वो विरोध करेगा कि मैं कहाँ नकल कर रहा हूँ, वो बोलेगा मैं कहाँ नकल कर रहा हूँ, आप मेरी वीडियो क्यों बना रहे हो।
हम्म।
इसका मतलब नहीं बोलने का मतलब है बहुत कुछ बोलना।
लेकिन ये कैसा सेंटर हॉल है जहाँ सब खुला खेल फर्रुखाबादी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। और ये बल्कि हम कल ही इस पर वीडियो करने वाले थे और जब हमने ये वीडियो देखी,
हाँ। थोड़ा सा आपको, थोड़ा सा आपको खबर से, आ, आप हमारी बातों से अगर खबर तक न पहुंच पा रहे हो तो आपको वहां तक लेकर चलते हैं। पेपर में खुलेआम नकल का वीडियो सोशल मीडिया पर चूंकि वायरल है, बाराबंकी की खबर है और एक कॉलेज का मामला है बाराबंकी के, जहां बीते मंगलवार को शिक्षकों की मौजूदगी में एलएलबी की परीक्षा दे रहे छात्र खुलेआम नकल कर रहे थे। कोई डर नहीं किसी चीज का, बिल्कुल। और कानून की एलएलबी परीक्षा में सामूहिक नकल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। वायरल वीडियो में छात्र क्वेश्चन पेपर मिलने के बाद डेस्क पर खुलेआम गाइड, कुंजी और चीट्स को लेकर लिखते हुए नजर आ रहे हैं। इसके बाद हड़कंप मच गया। इस दौरान जो वीडियो बना रहा था उसके साथ मारपीट भी हुई है और ठेका लेकर नकल कराने का आरोप है। यूं ही नकल नहीं हो रही थी, प्रॉपर उसका कॉन्ट्रैक्ट लिया गया था कि ये फला कॉलेज है, इस फला कॉलेज में इतने लोग आएंगे, परीक्षा देंगे और इनका इतना ठेका है। अब ठेका लिया है तो पैसे भी लिए होंगे, मुफ्त में तो आ, होता नहीं है कुछ। और वायरल वीडियो में एक युवक परीक्षा कक्ष में प्रवेश करता है, उसके बाद तेज आवाज़ में कह रहा है कि ये सिटी लॉ कॉलेज बाराबंकी है और कह रहा था डीएम साहब लाइव हैं और कह रहा है कि ये ठेका लेकर नकल कराई जा रही है।
हम्म
इस बीच कुछ लोग युवक को रोकते हैं, कैमरे पर हाथ लगाकर बंद करने की कोशिश करते हुए भी देखे जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि इसके बाद कॉलेज में मारपीट भी हुई और इस दौरान विश्वविद्यालय की आ, सचल दल की जो टीम है वो वहां पर आई। 26 लोगों को नकल करते पकड़ा। दूसरी पाली में अवध लॉ कॉलेज में 12 और टीआरसी में 25 नकलची पकड़े गए और इस संदर्भ में जिलाधिकारी का पक्ष जानने का प्रयास किया गया, लेकिन बात नहीं हो पाई। सफदरजंग के प्रभारी जो निरीक्षक हैं सुधीर कुमार सिंह, उन्होंने बताया कि सिटी लॉ कॉलेज में नकल की शिकायत पर पुलिस टीम लगी थी। मारपीट के मामले में अभी तक मुकदमे की तहरीर नहीं मिली है। एक ही जगह नहीं हो रहा था ये, कई जगह हो रहा था जहां जहां लॉ कॉलेज हैं और खुलेआम बिना किसी डर के। तो ये क्यों कर रहे थे आखिर? कौन से एल कौन से वकील बनेंगे फिर, ऐसे क्या ये काम कर पाएंगे?
ना सरकारी बन पाएँगे ना प्राइवेट कर, क्या करेंगे ये वकील बन के फिर अगर इनको ऐसी वकील बनना है तो।
उनको ऐसा लग रहा था कि वो नकल करके आराम से बन जाएँगे और फ्यूचर उनका सिक्योर हो जाएगा। लेकिन आप सोचिए, ये तो उस, मैं तो उस शख्स की हिम्मत की दाद देता हूँ कि वो जगह-जगह गया और वो मार खाई, लेकिन उसने वीडियो बनाया और ये चीज़ें सामने आई, तो अच्छी बात है।
बट वो जर्नलिस्ट अगर, हाँ, मार खाई उसने, लेकिन उसने इस चीज को उजागर किया उसने। हाँ।
और लेकिन मैंने वही बोला, टोटलिटी में तो नहीं देखना चाहिए इसको कि हर जगह ऐसा ही हो रहा है,
अरे तीन कॉलेज में तो दिखाई दे रहा है कम से कम, और लखनऊ से सटा हुआ है बाराबंकी, बहुत दूर भी नहीं है। अगर बाराबंकी लखनऊ से सटे हुए जिलों का अगर ये हाल है कि प्रशासन की पहुँच और खौफ जो है इस कदर अगर शून्य हो गया है, तो दूर दराज के इलाकों का क्या हाल होगा जो बिल्कुल बीहड़ों में बसे हुए कॉलेज हैं।
कह सकते हैं इसको। लेकिन अब एक्शन इसमें हो रहा है, जांच इसमें बैठ गई है, अब देखते हैं आगे क्या कार्रवाई होगी।
हम्म।
इसमें एक और मैं खबर आपको अपडेट दे दूं, जो यूपी पेपर लीक वाला मामला है उसमें चार लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है।
हाँ। अच्छा।
जो एसओजी टीम है, एसटीएफ टीम है, उन्होंने मिलकर एक कार्रवाई की है और इनके पास से कुछ मार्कशीट्स मिली है, कुछ इनके पास से एडमिट कार्ड्स मिले हैं, ब्लैंक चेक्स मिले हैं, मोबाइल और लैपटॉप रिकवर किया है, जिसमें कुछ सामग्रियां हैं जिससे संबंध संबंधित हमने
हम्म। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा का जो प्रश्न पत्र लीक हुआ था।
प्रश्न पर था। इसके अलावा अब हम आ जाते हैं आरओ और एआरओ परीक्षा। हमने लगातार उस पर भी वीडियो की, तो उसकी जांच अभी दो मार्च तक का वक्त है, जब दो मार्च तक सबूत भी मांगे हैं और आयोग अपने लेवल पर भी जांच इसकी कर रहा है।
हाँ।
411 वैकेंसीज थी जिनमें एक दस लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी। अभी भी सबसे बड़ी बात यह है अनूप, वहाँ अभ्यर्थी बैठे हुए हैं, डटे हुए हैं, वहाँ अभी भी पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान तैनात हैं।
हाँ। हम्म हम्म।
और हमने जब सबूत सबूत जब मांगे थे तो कई काफ़ी लोगों ने सबूत भी भेजे और उन्होंने बताया कि भाई आप इसको दिखाएं, तो हमने उसको एनालाइज किया तो इनिशियल लेवल पर यही लग रहा है देखकर कि दाल में ज़रूर कुछ काला है और ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एकदम स्थिति ठीक है।
वो भी परीक्षा रद्द करने की मांग कर रहे हैं। हाँ। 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 कुछ काला है, ठीक है। लेकिन लेकिन फिर भी जो बात चिराग ने कही कि ये कुछ एक कॉलेज का मामला हो सकता है, समूचे उत्तर प्रदेश का हाल जाहिर तौर पर ऐसा नहीं है और होना भी नहीं चाहिए कहीं किसी भी प्रदेश का हो, लेकिन दाग तो है ना, और ये दाग अच्छे नहीं हैं। और ये वीडियो अगर आप देखेंगे गौर से, जो जर्नलिस्ट अंदर घुस के पूरा वीडियो बना रहा है वो बार-बार कहता है कि उत्तर प्रदेश में उत्तर पहले है। बहुत बहुत शुक्रिया चिराग इस तमाम जानकारी के लिए आपका।
हम्म, हम्म, हम्म।
यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj tak digital.